जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट लेटर समझाऊँगा और कुछ वेलफेयर से जुड़ी जानकारी है वो भी मैं आपको दूँगा। सबसे पहले दोस्तों एक सर्कुलर है, सर्कुलर 191, ये निकाला था पीसीडीए ने 23/3/2017 को, और इसमें पीसीडीए ने आदेश दिया था सीडीए को, पे एंड अकाउंट ऑफिसर को, डीपीडीओ को, पोस्ट मास्टर को, सीपीपीसी को, बैंक को और सारे ट्रेजरी को, चीफ अकाउंट आरबीआई। दोस्तों इनको आदेश दिया था कि अगर पेंशनर रिटायर हो रहा है, अगर उसने कम्यूटेशन लिया है तो उसका कम्यूटेशन 15 साल बाद ऑटोमेटिक रिस्टोर कर दिया जाए। दोस्तों ये आदेश इसलिए दिया था क्योंकि कई जो डिपार्टमेंट हैं या फिर जो ट्रेजरी हैं, डीपीडीओ हैं, वो कई बार आपका कम्यूटेशन ऑटोमेटिक रिस्टोर नहीं करते, यानी पेंशनर्स को परेशान करते हैं। यानी पेंशनर्स लिख के देता है कि हमारा कम्यूटेशन रिस्टोर किया जाए आफ्टर 15 इयर्स, बल्कि रूल्स के अकॉर्डिंग ये काम ऑटोमेटिक होता है pension डिस्बर्सिंग एजेंसी द्वारा, चाहे स्पर्श हो, बैंक हो, डीपीडीओ, ट्रेजरी हो, चाहे कोई भी pension डिस्बर्सिंग एजेंसी हो। यानी जब आपके 15 साल कंप्लीट हो गए तो उसके बाद आपको फुल pension मिलेगी, आपका कम्यूटेशन ऑटोमेटिक रिस्टोर होगा। पेंशनर को कोई अलग से कार्रवाई करने की जरूरत नहीं है कि पेंशनर खुद बैंक जाए या फिर स्पर्श में चिट्ठी दे, मेल करे कि हमारा कम्यूटेशन रिस्टोर कर दिया जाए, हमारे 15 साल हो गए। इसमें पेंशनर को कुछ करने की जरूरत नहीं होती, उसका कम्यूटेशन ऑटोमेटिक रिस्टोर होता है। तो दोस्तों इसी बेस पर यह चिट्ठी थी, सर्कुलर था, automatic restoration of commuted portion of pension and payment of additional quantum of pension family pension. यानी जो एडिशनल pension है, अगर पेंशनर के फैमिली पेंशनर के 80 साल हो रहे हैं तो फिर जो एडिशनल pension है वो ऑटोमेटिक दी जाए pension डिस्बर्सिंग एजेंसी द्वारा, चाहे वो बैंक हो, सीपीपीसी हो या फिर कोई दूसरी एजेंसी हो। इसमें पेंशनर या फिर फैमिली पेंशनर को कोई कार्रवाई करने की जरूरत नहीं है। ऑटोमेटिक एडिशनल pension का लाभ पेंशनर को, फैमिली पेंशनर को मिलेगा pension डिस्बर्सिंग एजेंसी द्वारा, और उसके बाद जो कम्यूटेड पोर्शन है वो ऑटोमेटिक रिस्टोर होगा। पेंशनर को या फिर फैमिली पेंशनर को परेशान करने की जरूरत नहीं है किसी भी pension डिस्बर्सिंग एजेंसी द्वारा। तो दोस्तों ये लेटर आप मेरे से ले सकते हैं। और दोस्तों जितने भी ये सारे लेटर हैं, सर्कुलर है, ये काफी इंपॉर्टेंट है, तो इसके लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देके रखता हूं। मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे फेसबुक का भी लिंक है, तो फेसबुक में मैं सारे लेटर डाल के रखता हूं, तो आप डायरेक्ट मेरे फेसबुक से जुड़ सकते हैं। उस पर सारे लेटर अपलोड होते हैं, मैं डालता रहता हूं, और पेंशनर भी वहां पे ऐड है, तो वो भी आपकी हेल्प कर सकते हैं।
दूसरी चीज, मैंने अपने What's App Group का भी लिंक डाल रखा है अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के नीचे, तो आप मेरे What's App Group से भी जुड़ सकते हैं। तो वहां पर भी पेंशनर डिस्कस करते रहते हैं, pension से रिलेटेड लेटर भी पोस्ट होते रहते हैं जो इंपॉर्टेंट लेटर है। तो दोस्तों ये आप मेरे से लेटर ले सकते हैं। चलते हैं अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। फिर दोस्तों एक और लेटर है, ये लेटर काफी इंपॉर्टेंट है। अगर आपको Arrear नहीं मिलता या आपकी पेमेंट डिले हो जाती है, Arrear डिले हो जाता है, यानी जो टाइम है देने का अगर उस टाइम तक, उस डेट तक आपको नहीं मिलता, फिर आप 8% इंटरेस्ट रेट की डिमांड कर सकते हैं अपनी pension डिसबर्सिंग एजेंसी से, चाहे वो स्पर्श हो, सीपीपीसी हो, डीपीडी हो, ट्रेजरी हो, चाहे बैंक हो, आप डिमांड कर सकते हैं इस लेटर के मुताबिक, क्योंकि इसमें लिखा हुआ है कि अगर कोई बैंक, सीपीपीसी या फिर स्पर्श, कोई भी pension डिसबर्सिंग एजेंसी आपको टाइम पर Arrear नहीं देती, पेमेंट नहीं देती, तो उसके बाद बैंक, सीपीपीसी, स्पर्श आपको 8% इंटरेस्ट रेट के साथ एक्स्ट्रा पैसा देगा। तो ये कार्रवाई आपको खुद करनी पड़ेगी, खुद एक नोटिंग करनी पड़ेगी, शिकायत डालनी पड़ेगी। अगर आपको orop का भी Arrear नहीं मिला है, चाहे फैमिली पेंशनर को चाहे दूसरे पेंशनर को, पहली दूसरी तीसरी किश्त नहीं मिली है, तो फिर वो अलग से इंटरेस्ट रेट 8% की डिमांड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये भी लेटर आप मेरे से ले सकते हैं, इसका भी लिंक दोस्तों मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो ये जितने भी लेटर है मैं अपने फेसबुक में डाल के रखता हूं, तो आप मेरे फेसबुक से जुड़ सकते हैं। तो फेसबुक का जो लिंक है ग्रुप का, वो भी मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालूंगा, आप वहां से जुड़ सकते हैं। चलते हैं अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। फिर दोस्तों एक लेटर है जो पीसीडीए ने लिखा है लेफ्टिनेंट कर्नल राजकुमार भारद्वाज जी को, यानी इन्होंने एक शिकायत डाली थी सीपी ग्राम के थ्रू, यानी जो स्पर्श में प्रॉब्लम चल रही है, चाहे वो प्रोफाइल से संबंधित हो, डेटा करेक्शन से संबंधित हो, pension से संबंधित हो, स्पर्श में जो प्रॉब्लम आ रही है। तो दोस्तों यहां पे स्पर्श ने या फिर पीसीडीए ने इन्हें बताया है कि किस तरीके से हम स्पर्श में जो दिक्कतें आ रही हैं उसे हम सॉल्व कर रहे हैं, और धीरे-धीरे जो भी दिक्कतें हो रही हैं वो हम सॉल्व कर रहे हैं आगे, और जितनी भी प्रॉब्लम है ये सारी दूर हो जाएंगी। और जो पेंशनर, फैमिली पेंशनर जो अपना डेटा करेक्ट कर रहे हैं और उनकी जो रिक्वेस्ट पेंडिंग में आ रही है, तो उसमें जितना टाइम लग रहा है उस टाइम को कम किया जाएगा, और जो पेंडिंग में दिखा रहा है आपका स्टेटस उसे सक्सेसफुली डन किया जाएगा। यानी जितने भी पेंडिंग केसेस हैं उन सबको सॉल्व किया जाएगा, सक्सेसफुली डन किया जाएगा। तो यही चीज दोस्तों इन्होंने समझाई है स्पर्श पीसीडीए ने। Corrective measure to resolve the issue anomaly in personal detail, service detail are being handled by record office. और जो भी आपका डाटा वेरीफाई हो रहा है स्पर्श के थ्रू, वो हो रहा है रिकॉर्ड ऑफिस के थ्रू। चाहे आप डेटा करेक्ट कर रहे हो, कोई करेक्शन कर रहे हो, चाहे आप एमएससीपी इनरोल कर रहे हो, जो भी चीज़ है स्पर्श में वो सब वेरीफाई हो रहा है रिकॉर्ड ऑफिस के थ्रू। यानी Sparsh record office TCS team मिलके आपकी सारी चीजें देख रही हैं, सारी चीजें सुधार रही हैं। थोड़ा टाइम लगेगा करेक्शन होने में, थोड़ा ठीक होने में टाइम लगेगा, लेकिन हो जाएगा, ऐसा इन्होंने आश्वासन दिया है स्पर्श ने, पीसीडीए ने, लेफ्टिनेंट कर्नल राजकुमार जी को। Service request submitted by pensioner is being resolve in due courses. जैसा मैंने आपको बताया, जितनी भी सर्विस रिक्वेस्ट है जो आपकी पेंडिंग में वो सॉल्व हो जाएंगी धीरे धीरे आगे, थोड़ा सा टाइम लगेगा। All the Sparsh related issue, whether is SR pensioner, service request, grievances or issue faced by record office are being monitored by operating section. जो भी आपकी सर्विस रिक्वेस्ट है, जितना भी ग्रीवांसेस है, जो भी आप शिकायत डाल रहे हैं, कुछ भी इशू है, वो सारे वेरीफाई हो रहे हैं रिकॉर्ड ऑफिस के थ्रू, स्पर्श के द्वारा, और सारी चीजें सुधारी जाएंगी। तो दोस्तों ये कुछ इंफॉर्मेशन थी जो मैंने आपको समझाई। ऐसी दोस्तों स्पाउस का लिखा है, spouse status as not alive, यानी वहां पे स्पाउस को मरा हुआ दिखा रखा है स्पर्श पे, तो उसकी भी जो समस्या है वो भी दूर करी जाएंगी। चलते हैं अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। फिर दोस्तों एक इंफॉर्मेशन है, सूचना है, जिन पूर्व सैनिकों के डिपेंडेंट जैसे माता पिता 18 वर्ष से ऊपर बच्चे का echs card बना हुआ है, तो कृपया उनका 26 एएस फॉर्म सबमिट कर दें। जैसे डिपेंडेंट हो गए या फिर 18 वर्ष से ऊपर के बच्चे हो गए, तो उनका 26 एएस फॉर्म सबमिट करना पड़ेगा, अन्यथा कार्ड ब्लॉक हो जाएगा। दोस्तों ये रूल्स के अंतर्गत आता है 26 एएस फॉर्म। और एक स्पेशल इंफॉर्मेशन है, पूर्व सैनिक व पत्नी का 26 एएस फॉर्म सबमिट करने की आवश्यकता नहीं है, यानी खुद जो पेंशनर है और जो उसकी पत्नी है उसका 26 एएस फॉर्म, फॉर्म सबमिट आप नहीं करेंगे। यानी जो डिपेंडेंट हो गए, जैसे माता पिता हो गए या फिर कोई भाई बहन है जो डिपेंडेंट है, या फिर जो बच्चे हैं 18 वर्ष से ऊपर, तो उनका आपको ये काम करना है, नहीं तो उनका कार्ड ब्लॉक हो सकता है। तो दोस्तों ये कुछ इंफॉर्मेशन दी मैंने आपको आपके वेलफेयर से रिलेटेड और कुछ इंपॉर्टेंट लेटर से रिलेटेड। बाकी आप नीचे comment कर सकते हैं अगर आपको कोई चीज समझ नहीं आती है या फिर आपको कुछ और पूछना है। तो दोस्तों I hope सारी चीजें आप समझ गए होंगे। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.